2020 में Sushant Singh Rajput की जब डेथ हुई तो उसके बाद से ही उनका बांद्रा स्थित माउंट ब्लैंक बिल्डिंग में जो फ्लैट था वो खाली पड़ा था। कोई भी उस फ्लैट को लेने के लिए तैयार नहीं था। सभी को डर था कि यहाँ पर Sushant Singh Rajput की डेथ हुई है, पता नहीं घर में कैसी वाइब्स होगी। जो ब्रोकर्स थे उन्हें भी ये फ्लैट रेंट पर देना भारी पड़ रहा था। लेकिन अब इस फ्लैट में कोई रहने आ चुका है और ये फ्लैट लिया है बॉलीवुड की एक एक्ट्रेस ने ही। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ एक्ट्रेस Ada Sharma की। Ada Sharma ने लास्ट ईयर अक्टूबर में इस फ्लैट के लिए अग्रीमेंट किया था और पिछले चार महीनों से Ada Sharma Sushant Singh Rajput के उसी फ्लैट में रह रही है जहां पर सुशांत, रिया और उनके स्टाफ और बाकी मेंबर्स रहा करते थे और जहां पर सुशांत ने आखिरी सांस ली। अब सुशांत के घर में रहने का एक्सपीरियंस अदा ने शेयर किया है। अदा ने कहा है कि जब वो ये घर लेने जा रही थी तब काफ़ी लोगों ने उन्हें रोका था और सतर्क किया था कि इस घर को मत लो, बांद्रा है और भी अच्छे ऑप्शंस हैं, आप उसमें रह सकते हो। लेकिन अदा को इस घर में जाते ही इतनी पॉजिटिव वाइब्स आई कि अदा ने यही घर ले लिया। Ada Sharma का कहना है कि पिछले चार महीनों से उनकी मदर ने इस घर में उनसे ज़्यादा वक्त बिताया है क्योंकि अदा अपनी फिल्मों की शूटिंग में बिजी थी। बट अब कुछ समय उन्होंने घर में बिताया है और घर को थोड़ा रेनोवेट किया है। Sushant Singh Rajput का ये जो घर था, आपको बता दें कि ये दो फ्लोर्स का था। एक अपर फ्लोर भी था जहां पर सुशांत का रूम था और नीचे सारा स्टाफ रहा करता था। अदा ने जो ऊपर का एरिया था जहां पर सुशांत रहा करते थे उन रूम्स को म्यूजिक और डांस रूम बना दिया है और सुशांत के घर की जो टेरेस थी उसे उन्होंने टेरेस गार्डन बना दिया है। और ऐसा नहीं है कि Ada Sharma इस घर में सिर्फ टेम्परेरी रहने के लिए आई है, पूरे पाँच साल की प्लानिंग करके अदा सुशांत वाले घर में रहने के लिए आई है। उन्होंने पाँच साल का अग्रीमेंट किया है और आपको बता दें कि इस घर का किराया साढ़े चार लाख रुपए से शुरू है। जब सुशांत भी रहते थे तो वो चार लाख मंथली भरते थे और उनका भी तीन साल का एग्रीमेंट था। लेकिन अब अदा ने पाँच साल के लिए इस घर को अपना लिया है और इसी घर में रह रही है। और उन्होंने कहा कि ज़रा भी इस घर में दूसरी वाइब्स नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस घर में पॉजिटिव वाइब्स है।